सो ये गई साथ है हमारे पास Vivo T2X 5G स्मार्टफोन और आज मैं आपको इसी के amazing and hidden features बताने वाली हूँ जैसे कि अभी आप ये camera के around में light देख रहे हैं इसे मैंने कैसे apply किया है आगे आपको वीडियो में बताने वाली हूँ और आपके पास कोई भी incoming call आईगी न तो आपकी flashlight ऐसे blink करने वाली है और आपका phone lock रहेगा और आप double tap करेंगे स्क्रीन में तो phone automatically unlock हो जाएगा और आपको phone unlock रहेगा और double tap करेंगे तो automatically lock हो जाएगा तो यह सब आप कैसे कर सकते हैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ तो चली वीडियो के start कर लेते हैं बट वीडियो start करने से पहले मेरा नाम जान लीजे तो मेरा नाम है रोसनी और आप सभी का tag for रोसनी में स्वागत है और हाँ यह features वाला part 2 है तो अगर आपने part 1 नहीं देखा है तो link आपको description पर मिल जाएगी आप उहां से जाकर part 1 भी देख लेना तो चली बात कर लेते हैं first features कि आप एक ही phone में एक ही screen में दो-दो application एक साथ चलाना चाते हैं एक ही समय में तो आपको अपनी three fingers को कुछ type से ले जाना है और नीचे आपको एक और window देखने के लिए मिल जाएगी तो अब आप यहां से एक और application को use कर सकते हैं जैसी कि आप अभी screen पर देख सकते हैं दो application हम एक साथ use कर रहे हैं अब बात कर लेते हैं next features की जैसी कि आपने एक application को open कर लिया है और फिर दूसरी application को भी open कर लिया है अब आपको पहली वाली application पर जाना है तो आपको menu बटन में दो बार press करना है तो आप पहली वाली application में switch कर जाएंगे और अगर बापस आपको उसी application में आना है तो आप दो बार menu बटन पर press करेंगे तो भी आप बापस उसी application में आजाएंगे अब अगली features की बात कर लेते हैं तो आपको three fingers से कुछ इस type से करना है तो screenshot लग जाता है आपको दो बार got it पर click कर देना है और फिर आप three fingers से ऐसा कर लेंगे तो screenshot लग जाएगा और आप power button और volume minus button को भी press करकर रखेंगे तो भी screenshot लग जाता है अब बात कर लेते हैं next features की आपको कोई बड़ी सी screenshot लेना है को three fingers से कुछ इस type से करना है तो आपको नीचे long screenshot का option देखने के लिए मिल जाता है तो आप यहाँ पर click करके आपको जि manager करके एक app देखने की मिल जाता है तो simply आपको यहाँ पर click कर देना है दो बार टिक करके आपको agree कर देना है अब आपको यहाँ पर optimize के option पर click करके ठोट को optimize कर लेना है आपको फोन जैसी की lag बगएरह होता है तो आपto más कर लेंगे तो phone lag बगएरह नहीं होगा और मेरे करना ही चाहिए फोन लेग हो या फिर ना हो बट एक बार ऑक्टमाइस करना ही चाहिए और यही पर आपको स्पेस क्लीनप का ऑप्शन मिल जाता है तो आपको यहां पर भी क्लिक कर देना है आपके फोन में जो भी जंक फाइल बगरा होती है या फिर बड़ी बड़ी जो बगेर होंगे या फिर जैसे एप या एप्लिकेशन से आपके फोन को खत्रह होगा वो यहां पर बता देगा अब नेक्स्ट फीचस आपको यही पर एप इंक्रिप्शन का मिल जाता है तो आप यहां पर क्लिक करके अगर आप किसी एप में लॉग बगेर डालना चाहते हैं तो आप यहां से लॉग पगेर भी डाल सकते हैं यहां पर आपको एप क्लॉनर का ओप्शन मिल जाता है तो आप यहां पर क्लिक करके उस एप को डवल भी कर सकते हैं जो एप यहां पर आपको देखने के लिए मिल रहे हैं आप उनके डूब्लिकेट एप भी बना सकते हैं अब अगला features आपको यहीं पर मिल जाता है, काफी कमाल का features है, network speed testing का, आप यहाँ पर click करके देख सकते हैं, कि net कितने kb में चल रहा है, या फिर mb में चल रहा है, uploading और downloading speed को भी देख सकते हैं, अब बात करते हैं next features की, तो इसके लिए आप setting में आना है, setting में आने बाद आपको यहीं पर shortcut and accessibility के option पर click कर देना है, नीचे आपको एक option देखने के लिए मिल जाता है, face beauty for video call, तो आपको यहाँ से phone के option को enable कर देना है, enable करने से क्या होगा गाइस की आप whatsapp में, facebook में, video calling बगएरा करते हैं तो उस समय आपका face और अच्छा देखने के लिए मिल जाता है, face में beauty देखने के लिए मिल जाएंगी अगर आप इस option को enable कर देते हैं, तो अब अगली features के लिए आपको back आना है, यहीं पर आपको flash notification के option पर click कर देना है, यहाँ पर आपको incoming call के option को on कर लेना है, अब on करने से क्या होगा, आपके पास कोई भी call बगएरा आएगी तो flashlight आटोमेटिक ही on हो जाएगी, अब अगली features के लिए आपको back आना है, यहाँ पर आपको accessibility का option देखने के लिए मिल जाता है, आप यहाँ पर click कर देएंगे, तो आपको यहाँ पर बहुत सारे option देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि आप यहीं से brightness को कम जादा कर सकते हैं, flashlight को भी यहीं से on कर सकते हैं, screenshot यहीं से ले सकते हैं, और calculator को भी आप यहीं से use कर सकते हैं, आपको बहुत सारे features देखने के लिए मिल जाते हैं, तो आप यहाँ से उन्हें use भी कर सकते हैं, अब चलिए बात कर लेते हैं अगले features की, तो इसके लिए आपको दो उंगलियों से pinch करना है, और नीचे आपको UI का color देखने के लिए मिल जाता है, अगले features की बात करने के लिए आपको दो उंगलियों से pinch करना है, या फिर long press कर देना है, यहाँ पर आपको home setting के option पर click कर देना है, और उपर आपको home screen style का option देखने के लिए मिल जाता है, तो आपको यहाँ पर click कर देना है, यहाँ पर आपको दो option देखने के लिए मिल जाते हैं standard का और drawber का अगर आप standard में करींगे तो आपके जो सारे application एप बगएर हैं वो आपको home screen पर ही देखने के लिए मिलेंगे और यदि आप drawber पर करते हैं तो आप ऐसा swipe करींगे तो आपको सारे app देखने के लिए मिलेंगे अब आपको जो भी पसंद हो आप यहाँ से उन्हें select कर सकते हैं अब अगले features की बात करने के लिए आपको यहाँ पर long press कर देना है और नीचे आपको home setting के option पर click कर देना है तो आपको इसे on कर लेना है on करने से क्या होगा गाईस कि आप कोई भी app बगएर डाउनलोड करते हैं प्लेयो स्टोर से तो आप ऐसा swipe करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा अगर आप चाहते हैं कि वो app आपको home screen पर भी देखने के लिए मिलेगा आप बात कर लेते हैं अगले features की तो आपको back आना है यहीं पर आपको नीचे rounded corner and size to icon का option देखने के लिए मिल जाता है तो आपको यहाँ पर click कर देना है यहाँ से आप icon के style को भी change कर सकते हैं आपको round रखना है या फिर रखना है आप अपने हिसाब से इने change भी कर सकते हैं और नीचे आपको icon size का option देखने के लिए मिल जाता है तो आप इसके size को भी छोटा बड़ा कर सकते हैं आपको medium लखना है large रखना है या फिर extra large रखना है आप अपने हिसाब से देख सकते हैं अब अगले features की बात करने के लिए आपको back आना है यहीं पर आपको log layout का option देखने के लिए मिल जाता है अब अगले features की बात कर लेते हैं आपको अभी site में यह Google discover देखने के लिए मिल जाता है अगर आप इसे बंद करना चाहते हैं इसके लिए आपको home screen पर long press कर देना है और यहां से आपको home setting के option पर click कर देना है और नीचे आपको एक option देखने के लिए कर देना है अब आप यहां home screen पर आकर देखेंगे तो साइट में आपको Google discover देखने के लिए नहीं मिलेगा अगले features की बात करने के लिए आपको back आना है और नीचे आपको एक option देखने के लिए मिल जाता है swipe downward on home screen का तो यहां पर आपको click कर देना है और notification को center पर रख लेना है इससे क्या होगा guys कि आप अभी home screen पर आएंगे हम उपर की side से press करते हैं तो driver निकल कर आजात है अब आप center से ही swipe करेंगे तो notification driver हमें देखने के लिए मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं next features की अभी आप य camera के around में light देश रहे हैं इसे मैंने कैसे apply किया है आपको बता ही रेती हूं तो इसके लिए आपको जादा कुछ नहीं करना है Google Chrome पर जाकर आपको एक application को download कर लेना है जिसका नाम है ring ring app आपको कुछ इस type से देखने के लिए मिलेगा ring ring app यहां से आपको इसे open कर लेना है open करन है ओन करने के बाद आपको light देखने की मिल जाएगी और आप इससके size को भी adjust कर सकते हैं ओर इसके color को भी change कर सकते हैं अगर आप इसके color को change करना जांए तो यहां से आपको color wavelength देखने की मिल जाएंगे आप बात कर लेते हैं अगले पीचस की आप उपर अभी डाइनमी कालेंड देखने के लिए मिल रहा है इसे मैंने कैसे लाया है आपको बता ही देती हूं तो इसके लिए आपको सिंपली प्ले स्टोर पर जाना है और यहां पर आपको डाइनमीक स्पोर्ट करके एक एप्लिकेशन है उसे डाउनलोड कर ले मिल जाता है यहां पर आपको क्लिक कर देना है और यहां पर यूज डाइनमीक स्पोर्ट के ऑप्शन को इनेवल कर देना है अब आपको सारी चीजे अलाव बगएरा कर देना है अब आपको बैक अजाना है और नोटिफिकेशन एप के ऑप्शन पर क्लिक कर यहां से आपके सारे app को allow कर देना है फिर आपकी जिस भी application से notification बगरा आएगी तो उपर आपको dynamic island देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पर आप position के option पर click करके इसके size को भी adjust कर सकते हैं आपको इतना बड़ा रखना है या फिर इतना बड़ा रखना है आप अपने हिसाब से इसे देख सकते हैं अब आपको स्क्रीन में dynamic island देखने के लिए मिल गया है अब आपकी कोई भी notification बगरा आएगी और आप dynamic island में long press करेंगे तो आप उस notification को देख सकते हैं उसमें क्या है यह सभी चीजे rate कर सकते हैं अब अगले features की बात करने के लिए आपको दूंगली उसे pinch करना है या फिर long press करना है home screen पर और नीचे आपको home setting का option देखने के लिए मिल जाता है तो आपको यहाँ पर click कर देना है और आपको नीचे scroll करकर आना है app icon badges के option पर click कर देना है यहाँ पर आपको एक option मिल जाता है home screen app icon badges का तो आपको यहाँ पर click कर देना है अगर आप do not display पर करते हैं तो कोई भी notification बगएरा आती है तो आपको इसके icon बगएरा देखने के लिए नहीं मिलेंगे तो आप number पर कर देएंगे तो कोई भी notification बगएरा आईगी तो उसकी quantity पताएगी कि कितनी notification बगएरा आई है और अगर आप dot पर कर देते हैं तो आपको app में dot देखने के लिए मिलेगी और आपको उसी dot से पहचारना पड़ेगा कि कितनी notification बगएरा आई है बात कर लेते हैं next features की तो इसके लिए आपको setting में आना है और setting में आने गवाद आपको shortcut and accessibility के option पर click कर देना है और नीचे आपको system navigation को option देखने के लिए मिल जाता है तो आपको यहाँ पर click कर देना है click करने के बाद आपको कुछ एंसा interface देखने के लिए मिलेगा आप यहाँ से button के भी style को change कर सकते हैं आपको जो भी style रखना है आप यहाँ से रख सकते हैं और ready आप जाते हैं कि button वगएरा height हो जाएं तो simply आपको gesture पर click कर देना है gesture पर click कर देएंगे तो आपकी button वगएरा सारी height हो जाती हैं फिर आप ऐसा करेंगे तो back अजाएंगे और ऐसा करेंगे तो भी back अजाएंगे और आप long press करकर रखेंगे तो recently एप पर चल जाएंगे फिर आप उन्हें एप को भी यहां से हटा सकते हैं आप अगले features की बात कर लेते हैं तो इसके लिए आपको setting में आना है setting में आने इवाद आपको lock screen and wallpaper के option पर click कर देना है जैसे कि wallpaper यहां यहां पर click करेंगे तो आपको बहुत सारे wallpaper देखने के लिए मिल जाते हैं live wallpaper भी देखने के लिए मिल जाते हैं तो आप यहां पर click करके उन्हें apply भी कर सकते हैं अगर आपको यह वाले wallpaper नहीं चाहिए तो आप download more पर जाकर और भी wallpaper को download कर सकते हैं और local wallpaper के option पर click करके आपकी जो gallery में photo बगेरा होंगी यह pictures होंगी आप उन्हें भी यहां से wallpaper पर set कर सकते हैं अब अगले features की बात करने के लिए आपको back आना है और यहीं पर आपको lock screen setting के option पर click कर देना है यहां पर आपको एक option देखने के लिए मिल जाता है lock screen poster का तो आपको इसे off कर देना है off करने से क्या होगा guys कि आप जितने बार भी phone को lock unlock करते हैं तो आपको अलग-अलग ball paper देखने के लिए मिल जाते हैं तो आप अगर इस option को off कर देते हैं तो आप phone को कितने बार भी unlock या फिर lock क्यों ना करें बाल पेपर चेंज नहीं होगा और अगर आप चेंज करना जाते हैं तो इस option को enable कर सकते हैं तो वाईस ये रहे वीवो T2X 5G smartphone के amazing and hidden features आपको कौन सा feature सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मुझे comment में जरूर बताना और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो प्लीज यार वीडियो को एक like कर देना और चैनल को subscribe करके bell notification को all पर select कर देना अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में thanks for watching this video